Manisha food kitchen में आप सबका स्वागत है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में लाइक और बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएँ। आज बनाए हैं मैंने चने की दाल के bharva karele और करेले कुछ मैंने थोड़ा अलग हटके बनाए हैं, बहुत ही tasty बने हैं, कड़वे बिल्कुल भी नहीं है। आप भी एक बार इस तरीके से ज़रूर बना कर खाएँ, बहुत ही tasty लगते हैं। बड़े तो क्या बच्चे भी ज़रूर खाएंगे इन करेलों को। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी बनाना bharva karele, वो भी चने की दाल के। तो देखते हैं कैसे बनाए हैं मैंने। इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसको बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो बड़ी प्याज ली हैं, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का और पाँच छः कलियाँ लहसुन की ली हैं और एक आधी कटोरी मैंने चने की दाल को भिगो दिया था। करेलों को भी मैंने धो लिया और उसकी ऊपर नीचे से डंडी काट कर बीच में चीरा लगा लिया है। सारे करेलों को ऐसे ही काट लें, अगर बीज पके हों तो बीज निकाल लें। प्याज को मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया है और लहसुन अदरक को हम कूट के इसका पेस्ट बना लेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इसको कूट लेंगे। लहसुन अदरक कूट चुका है और जितनी बाकी प्याज बची हुई हैं इनको भी हम बारीक बारीक चॉप कर लेंगे। अब हम चने की दाल को भी मोटा मोटा दरदरा पीस लेंगे। मैं इसको हैंड ग्राइंडर में ही पीस रही हूँ। दाल भी हमारी दरदरी पिस चुकी है। थोड़ी बहुत अगर दाल साबुत रह जाए तो कोई बात नहीं। अब हम कढ़ाई में डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल का डाला है मैंने, उसमें डालिए फिर मैंने दो चम्मच पिसी सौंफ का पाउडर और फिर उसके बाद डाल देंगे बारीक कटे हुए प्याज। प्याज को भून लेंगे। प्याज भूनने के बाद इसमें डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट। इसको भी मसाले के साथ भून लेंगे। मसाला भुन चुका है, अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच लाल मिर्च और दो चम्मच डाल रही हूँ मैं यहाँ पर धनिया पाउडर और आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं हल्दी पाउडर। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। जिसमें लहसुन अदरक कूटा था हम उसमें थोड़ा सा पानी मिलाकर उसको भी ऐड कर लेंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें, मसाले को अच्छे से भून लें। मसाला भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे दाल, सारी दाल डाल दें। अब इसमें डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दाल को। और दाल को हम अच्छे से भून लें और उसको थोड़ी देर ढककर पकाएंगे तीन चार मिनट के लिए, जिससे कि दाल हमारे अच्छी तरह पक जाए। दाल को एक बार अच्छे से मिक्स कर लें, देख लें कि दाल हमारी पकी कि नहीं पकी। दाल भी हमारी मसाले के साथ अच्छे से पक चुकी है, बिल्कुल अच्छे से पक चुकी है हमारी। अब ये तैयार है हमारे करेलों में भरने के लिए।
अब एक करेला ले लेंगे और उसको दोनों साइड से दबाकर अच्छे से उंगली अंगूठे की मदद से अच्छे से दबा लें, जिससे कि इसका बीच में से मुँह खुल जाए। उसके बाद इसमें हम चने की दाल का मसाला भर लेंगे। करेले में मसाला भर चुका है। ऐसे हम दूसरा करेला भी लेंगे, उसको भी अच्छे से दबा लेंगे। अब इसके अंदर भर देंगे हम दाल का मसाला। अच्छे से मसाले को दबा दें ऊपर से। ऐसे हम सारे करेलों को भर लेंगे। जिसमें हमने दाल का मसाला बनाया है, उसी कढ़ाई में फिर दोबारा से तेल डालेंगे। एक बड़ा चम्मच तेल गरम कर लिया है। उसके बाद सारे करेलों को नीचे की साइड से डाल रखेंगे, ऊपर की साइड से ना रखें जहाँ मसाला भरा है। सारे करेलों को रख देंगे। अब इसके बाद ऊपर से थोड़ा सा नमक और डालेंगे, स्वाद के लिए नमक और डालेंगे, जिससे कि टेस्ट अच्छा हो रहा है। उसके बाद इनको ढककर पकने देंगे। थोड़ी देर पकाने के बाद अब इन करेलों को जो हमने पकने के लिए रखे हैं, नीचे से जो नीचे वाले करेले हैं उनको हम ऊपर की साइड कर लेंगे और जो ऊपर वाले करेले हैं उनको नीचे कर देंगे। अभी इनको मसाले की साइड से ना पकाएँ, पहले नीचे की साइड से पकाएँ इनको। ऐसे मैं सारे करेलों को पलट रही हूँ, जो नीचे थे उनको मैं ऊपर कर रही हूँ। अब इनको एक साइड में रख लें। जितने भी नीचे करेले थे तेल के नीचे, तेल की साइड वाले उनको ऊपर कर लेंगे और जो ऊपर थे उनको नीचे कर लेंगे। आराम आराम से कर लें चम्मच की मदद से, जिससे कि वो करेले भी अच्छे से फ्राई हो जाए तेल में। मैंने सारे करेलों को पलट लिया है। अब इनको ढककर पकने देंगे। अब करेले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। बीच बीच में मैंने इनको अच्छे से बीच बीच में पलटती भी रही हूँ मैं। अब सारे करेले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। अब सारे करेलों को अब हम जहाँ मसाले वाली साइड थी उस साइड से अब इनको उल्टा कर देंगे।
इनको उल्टा कर दें इन सबको मसाले वाली साइड से। यहाँ मैंने सारे करेले कर लिए हैं। इसको ऐसा करने से ये होगा, इसमें जितना भी तेल है वो सारा मसाला अपने अंदर सोख कर लेगा तेल को। मैंने सारे करेले उल्टे कर दिए हैं। अब इनको थोड़ी देर और पका लें। अब आप देख रहे हैं सारा तेल सोख कर लिया है करेलों ने और करेले अच्छे से पक चुके हैं और तैयार है हमारे करेले। जो नीचे की साइड से करेले मैंने किए थे उल्टे, मैं आपको दिखाती हूँ अच्छे से पक चुके हैं और बहुत ही tasty लग, लगते हैं ये करेले। ये तो कितने अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। दूसरे करेले को भी पलट दें और तैयार है हमारे चने की दाल के bharva karele। बिल्कुल अलग तरीके से बहुत ही tasty हैं।